Hello students, welcome to YouTube channel. I hope you are all doing good. Good evening. आज के स्टूडेंट्स हमारी इस स्पेशल वीडियो में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक को डिस्कस करेंगे। ये टॉपिक बात करेगा India के सबसे रिचेस्ट लोगों के बारे में। आप न्यूज़ देख रहे हो यहाँ पर, न्यूज़ है सेकेंड ऑफ अप्रैल की। गौतम अडानी एशिया के रिचेस्ट इंसान और India के रिचेस्ट इंसान बन चुके हैं। इनकी नेट वर्थ हो चुकी है सौ बिलियन डॉलर। अब गौतम अडानी और मुकेश अंबानी, इनके बीच में टॉप स्पॉट को लेकर फाइट चलती रहती है। इनमें से जो भी India का रिचेस्ट इंसान बनता है, एशिया में भी वही रिचेस्ट सबसे बन जाता है। कई बार कोई चाइना से या किसी और कंट्री से, बहुत रेयर ऐसा होता है कि किसी और कंट्री से कोई बीट करे, नहीं तो एशिया में सबसे रिचेस्ट इंसान India से ही होते हैं। अब आप सोचोगे कि ये तो बदलता ही रहेगा, कभी गौतम अडानी नीचे कभी मुकेश अंबानी ऊपर, ये सब ठीक है, पर हंड्रेड बिलियन डॉलर की वेल्थ अचीव करना ये एक बहुत बड़ी चीज़ है, ठीक है। तो डिस्कस करते हैं स्टूडेंट्स आज के हमारे टॉपिक को। न्यूज़ है गौतम अडानी फिर से बन चुके हैं, मतलब ये पहले भी बन चुके हैं, फिर मुकेश अंबानी आगे हो गया, अब गौतम अडानी फिर से बन चुके हैं एशिया के रिचेस्ट इंसान। नेट वर्थ है हंड्रेड बिलियन डॉलर की। इसको अगर मैं रुपीज़ में बताऊं तो रुपीज़ सेवन पॉइंट सिक्स लाख करोड़ के आसपास की है अमाउंट बन जाएगी, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, इस क्लास को शुरू करते हैं। मेरे बारे में बात कर लेते हैं। मेरा नाम है अभिनव जोशी। चार साल से बाजार टाइम से मैं स्टूडेंट्स को current affairs, static affairs, financial affairs की तैयारी करवा रहा हूँ वेरियस government exams के लिए। शुरू करते हैं स्टूडेंट्स हमारी आज की इस स्पेशल वीडियो को। Let's start. तो न्यूज़ है गौतम अडानी बन चुके हैं India के रिचेस्ट पर्सन और हंड्रेड बिलियन डॉलर के क्लब में एंटर कर चुके हैं। मतलब दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जिनके पास सौ बिलियन डॉलर से ज़्यादा की वर्थ है, जैसे Mark Zuckerberg, Elon Musk, Jeff Bezos. उस हंड्रेड बिलियन डॉलर क्लब में यहाँ पर गौतम अडानी भी एंटर कर चुके हैं। मुकेश अंबानी अभी के लिए उस क्लब में यहाँ पर नहीं है, समझ लेते हैं। गौतम अडानी, मैं ना आपको ये भी समझाऊंगा कि ये जो अडानी ग्रुप है, जो कंपनी अडानी के नाम से, इनके बिजनेसेस क्या क्या हैं। गौतम अडानी ने ज्वाइन कर लिया उस ग्रुप को, जेफ ग्रुप, जिस ग्रुप में जेफ बेजोस, इलॉन मस्क जैसे लोग हैं, हंड्रेड बिलियन डॉलर से ज़्यादा का पैसा इन लोगों के पास तो चलो काफ़ी ज़्यादा है। जेफ बेजोस, इलॉन मस्क तो ऑलमोस्ट दो सौ बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा की इनके पास वर्थ है। अब आपको भी सारा डाटा दिखाऊंगा, ठीक है। तो गौतम अडानी बन चुके हैं tenth richest person in the world. दुनिया में दसवें नंबर पे सबसे रिचेस्ट या तो मुकेश अंबानी होते हैं, गौतम अडानी होते हैं। अभी गौतम अडानी दसवें स्पॉट पे, तो मुकेश अंबानी ग्यारहवें स्पॉट पे, ठीक है। तो इनकी वर्थ हो चुकी है हंड्रेड बिलियन डॉलर्स की। बिल्कुल ये बदलती रहेगी, ठीक है, ऐसा नहीं कि अब हंड्रेड बिलियन डॉलर्स पे रहेंगे, ये ऊपर नीचे वर्थ होती रहती है। पर क्योंकि इन्होंने इतना बड़ा माइलस्टोन अचीव किया, सौ बिलियन डॉलर का इन्होंने वर्थ अचीव करी, तो मुझे लगा आपको ये डिस्कस करना एक बार तो हमारे लिए ज़रूरी है। तो Gautam Adani net worth increase by twenty three point five billion in twenty twenty two. इसको मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। सिर्फ इसी साल की अगर बात करें, दो हज़ार बाईस की बात करें, ठीक है, दो हज़ार बाईस के अभी हम सिर्फ फोर्थ मंथ में, अप्रैल मंथ में, इसी साल में गौतम अडानी की जो टोटल वर्थ है वो साढ़े तेईस बिलियन से बढ़ गई। मतलब इनकी जो टोटल वर्थ है हंड्रेड बिलियन डॉलर्स की, उसमें twenty three point five billion dollars तो सिर्फ इसी साल में ऐड हुआ। आप सोचो ऐसा कैसे हो गया इतनी ज़्यादा अमाउंट एक ही साल में। देखो ये डिपेंड करता है बहुत सारे फैक्टर्स पे, आपकी कंपनीज जिस बिजनेस में वो बिजनेस कैसा परफॉर्म कर रहा है। दुनिया में आज के टाइम पे सबसे ज़्यादा पैसा वो कमा रहा है जो फ्यूचर में इन्वेस्ट कर रहा है, जो नई नई टेक्नोलॉजीज में इन्वेस्ट कर रहा है। और अडानी ग्रुप भी काफ़ी सब चीज़ों में इन्वॉल्व रहता है, ठीक है। तो गौतम अडानी की नेटवर्थ 23.5 बिलियन डॉलर से बढ़ी 2022 में। इनकी टोटल वर्थ 100 बिलियन डॉलर से ज़्यादा की हो चुकी है। जो सारा डाटा है ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स का डाटा है जो मैं आपको यहाँ पर बताने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर एक दिन की बात करें, फर्स्ट ऑफ अप्रैल की बात करें, एक दिन में गौतम अडानी की वर्थ 2.44 बिलियन डॉलर से बढ़ गई। ये अमाउंट कितनी बढ़ी है? ये अमाउंट है अप्रॉक्सीमेटली 20,000 करोड़ के आसपास, 20,000 करोड़ से उनकी वर्थ एक दिन में बढ़ गई गौतम अडानी की, ठीक है। इतनी बड़ी उन्होंने यहाँ पर गेन्स देखे सिर्फ एक ही दिन में, ठीक है। गौतम अडानी ने यहाँ पर मुकेश अंबानी को डिस्प्लेस कर दिया और रिचेस्ट इंसान बन गए India, India के। मुकेश अंबानी अब दुनिया में 11वें नंबर पे, India में दूसरे नंबर पे सबसे रिचेस्ट इंसान है और उनकी नेटवर्थ थोड़ी सी पीछे गौतम अडानी से 99 बिलियन डॉलर्स की, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम यहाँ पर थोड़ा देखते हैं कि दुनिया में क्या सिनेरियो चल रहा है। सबसे अमीर आदमी इस टाइम पे जेफ बेजोस, ठीक है, नहीं है। सबसे अमीर आदमी इस टाइम पे है इलॉन मस्क। जेफ बेजोस बहुत लंबे टाइम तक सबसे अमीर आदमी रहे। तो जेफ बेजोस जो कि अमेजॉन के मालिक हैं, इन्होंने 2017 में अपनी वर्थ अचीव कर ली थी 100 बिलियन डॉलर्स की, जो कि गौतम अडानी ने अभी करा है, इन्होंने 2017 में किया था। जो चीज़ जेफ बेजोस ने 2017 में करी, गौतम अडानी ने 2022 में करी, वो चीज़ माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर बिल गेट्स इन्होंने 1999 में ही अचीव कर ली थी। तो बहुत लंबे टाइम तक दुनिया के पास सबसे अमीर जो आदमी थे वो थे बिल गेट्स, ठीक है। काफ़ी सालों तक बिल गेट्स दुनिया के सबसे अमीर आदमी रहे। मैं आपको एक आर्टिकल दिखाऊं अगर यहाँ पर, हाँ आप देख सकते हो seventeen of July 1999 Gates hits hundred billion dollar mark, ठीक है। तो एक टाइम तक तो बिल गेट्स के आसपास भी पहुंचना बहुत मुश्किल था, इनके पास जो वर्थ थी वो दुनिया में सबसे ज़्यादा थी। फिर और बिजनेसेस आए और 2017 में जेफ बेजोस ने भी इस हंड्रेड बिलियन डॉलर के मार्क को क्रॉस कर लिया। पर अभी अगर देखा जाए दुनिया में सबसे अमीर आदमी है Elon Musk. SpaceX, Tesla, Boring company, इस तरह के जो बहुत ही फ्यूचरिस्टिक बिजनेसेस में इन्होंने अपना अपने आप को भी इन्वॉल्व किया हुआ, अपने पैसे को भी इन्वॉल्व किया हुआ। इस टाइम पे अगर इनकी वर्थ देखें तो ऑलमोस्ट 273 बिलियन डॉलर्स की वर्थ, दुनिया के सबसे रिच आदमी। सेकंड सबसे रिच आदमी है जेफ बेजोस। 2017 में इन्होंने 100 बिलियन डॉलर्स की वर्थ अचीव करी। 2022 में इनकी वर्थ है 188 बिलियन डॉलर्स की। आप सोचोगे वर्थ, वर्थ का क्या मतलब है? देखो ऐसा नहीं है कि इन लोगों की वर्थ, जैसे अगर गौतम अडानी की वर्थ है हंड्रेड बिलियन डॉलर्स, तो इसका मतलब ये नहीं कि उनके पास हंड्रेड बिलियन डॉलर सात पॉइंट छः लाख करोड़ रुपया पड़ा है, ऐसा नहीं होता। ये उनका सारा फॉर्चून है, उनके सारे एसेट्स हैं। इसमें कुछ पैसा कार्स में, कुछ लैंड में, कुछ कैश में, कुछ गोल्ड में होगा, पर सबसे बड़ा हिस्सा है स्टॉक्स में, जो उन्होंने कंपनी के शेयर्स खरीद के रखे। अपनी कंपनी के तो उन्होंने अपनी कंपनी के तो सब बहुत सारे शेयर्स लेते हैं, और भी कंपनियों में उन्होंने अपने पैसे इन्वेस्ट किए होंगे, शेयर्स खरीदे होंगे, वहाँ सबसे ज़्यादा पैसा होता है, ठीक है। ये एक ही दिन में इतने अमीर या गरीब कैसे हो जाते हैं? जिन जिन कंपनी के उन्होंने शेयर्स लिए हुए, कई बार कंपनी एकदम से ग्रो करती है, शेयर वैल्यू बढ़ जाती है, तो एक ही दिन में पैसा बढ़ जाता है। कई बार कंपनी की शेयर वैल्यू गिर जाती है, कंपनी के अगेंस्ट कोई न्यूज़ आती है, फिर कुछ कंपनी से गलतियाँ होती है, तो एक दिन में कंपनी के शेयर्स नीचे भी आ जाते हैं, तो इनको एक दिन में नुकसान भी बहुत भारी होता है, ठीक है। आई होप आप इस फैक्ट को समझ पाए। तो एक लिस्ट देखते हैं दुनिया में दस सबसे अमीर लोग इस टाइम। तो ये डाटा बदलता रहता है, पर क्योंकि डिफरेंस अच्छा खासा है, आप देख सकते हो अच्छा खासा डिफरेंस है अमाउंट में, तो ये नंबरिंग नहीं बदलेगी, हो सकता है इनकी जो वर्थ है वो बदल जाए। दुनिया के सबसे रिच आदमी इस टाइम पे हैं Elon Musk, almost 273 billion dollars की वर्थ। फिर Jeff Bezos 188 billion dollar की worth, Bernard Arnault, Bill Gates, Warren Buffett बहुत बड़े इन्वेस्टर हैं, लैरी पेज, सर्गे ब्रिन गूगल वाले हैं, स्टीवन बलमेर, लैरी एलिसन और गौतम अडानी दसवें स्पॉट पे। India के दस सबसे अमीर लोग, तो यहाँ पर इनका मतलब वन टू थ्री इस तरह से इनका India की रैंकिंग है और यहाँ पर इनकी ग्लोबल रैंकिंग है, ठीक है। जैसे गौतम अडानी India में सबसे रिचेस्ट, हंड्रेड बिलियन डॉलर की वर्थ, दुनिया में दसवें रैंक पे। फिर मुकेश अंबानी दुनिया में ग्यारहवें पे, उनकी वर्थ बस थोड़ी सी कम, 99 बिलियन की India में दूसरे रैंक पे। फिर अजीम प्रेम जी विप्रो वाले, शिव नारायण एच वाले, राधा किशन दमानी डी मार्ट वाले, लक्ष्मी मित्तल मित्तल ग्रुप के, साइरस पूनावाला, ये टाटा ग्रुप, और वैसे भी पूना वाला फैमिली काफ़ी बड़ी फैमिली है, दिलीप सांघवी, उदय कोटक, सविता जिंदल, ये India के दस सबसे अमीर लोग हैं। तो आई होप आपको वर्ल्ड टॉप टेन और India टॉप टेन की पूरी लिस्ट यहाँ पर मिल चुकी, ठीक है। ये तो मैंने आपको दिखा दिया बिल गेट्स की जो न्यूज़ थी। अब थोड़ा ये भी बात करते हैं कि जो अडानी ग्रुप है ये कहाँ बिजनेस करता है। आपने देखा होगा कि चलो रिलायंस तो समय लगता है रिलायंस जियो में इन्वॉल्व है, रिलायंस पावर में इन्वॉल्व है, ठीक है, इन सब चीज़ों में। अडानी ग्रुप समझते हैं। अडानी ग्रुप एक मल्टीनेशनल कंपनी है और इसके हेडक्वार्टर्स है अहमदाबाद गुजरात में। आपको ये पता होना चाहिए इसके हेडक्वार्टर्स मुंबई वगैरह दिल्ली में नहीं है। गौतम अडानी जी ने इसको फाउंड किया था 1988 में, ट्रेडिंग बिजनेस से इन लोगों ने शुरुआत करी थी। हेडक्वार्टर्स अहमदाबाद में, founder Gautam Adani, founder 1988। Subsidiaries मतलब जो कंपनी अडानी ग्रुप के अंदर काम करती है, Adani power, Adani Wilmar, Adani ports, special economic zone और भी बहुत सारी कंपनी, ठीक है, ठीक है। अब अगर आप इस पिक्चर को देख पाओ तो अडानी ग्रुप का बिजनेस क्या क्या है? एनर्जी एंड यूटिलिटीज़, मतलब जैसे coal, coal power plants, solar, wind, इन सब में इन्वॉल्व है। ट्रांसपोर्टेशन लॉजिस्टिक्स, तो इनके uh, आपको जैसे इस तरह के बड़े बड़े जो शिप्स होते हैं जो सामान एक जगह से दूसरा लेके जाते हैं, जो इस तरह से बड़े बड़े स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स होते हैं, जो पोर्ट्स बंदरगाह होते हैं, इन सब में इन लोग इन्वॉल्व हैं, ठीक है। एयरपोर्ट्स में ये लोग अपने आप को इन्वॉल्व रखते हैं। उसके अलावा आपने देखा होगा अडानी ग्रुप जो नेचुरल गैस की पाइपलाइन है उसमें इन्वॉल्व है। आपने अगर फॉर्चून का जो ऑयल हम लोग यूज़ करते हैं घरों में वो अडानी ग्रुप का, तो इस तरह से बहुत सारे बिजनेसेस हैं, ठीक है। अभी इन्होंने जो अदर्स लिखा हुआ है इस पर क्लिक करोगे तो और एक लंबी लिस्ट खुलेगी जहाँ जहाँ अडानी ग्रुप इन्वॉल्व है, ठीक है। I hope आपको थोड़ा सा आइडिया हुआ इस टॉपिक के बारे में, दुनिया में सबसे अमीर लोगों के बारे में, उनका एसेट्स कहाँ पर, उन्होंने पैसे कहाँ रखे हैं उसके बारे में, और अडानी ग्रुप क्या काम करता है उसके बारे में। बहुत जल्दी हो सकता है मुकेश अंबानी फिर से बीट कर दे गौतम अडानी को, पर ये जो एक तरह से आप ये कह सकते हो कि गौतम अडानी ना, जैसे मुकेश अंबानी की ग्रोथ हो रही है हो रही है, पर गौतम अडानी की ग्रोथ एकदम से बहुत शार्प ग्रोथ है गौतम अडानी, ठीक है। तो दोनों के बीच में कंपटीशन चलता रहेगा, पर हो सकता है आज से कुछ सालों बाद गौतम अडानी मुकेश अंबानी को काफ़ी पीछे छोड़ दे और India और एशिया के साथ सबसे रिचेस्ट इंसान बने रहे काफ़ी लंबे टाइम तक, ठीक है। तो I hope students आप जो भी मैंने समझाने की कोशिश करी सब चीज़ों को समझ पाए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, इसको शेयर कर सकते हो। Thank you for watching and have a very successful day. Thank you students, thank you.